Hello and welcome to StudyIQ IAS. आप सबका स्वागत है StudyIQ IAS के इस सेशन में। एंड आज के अपने इस सेशन में हम बात करेंगे एक नए मुद्दे की, एक नए केस की, जहां हम देखेंगे कि किस तरह से एक यंग आईपीएस ऑफिसर ने एक पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट की, ना कि पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट की बल्कि पूरे के पूरे रीजन की कायाकल्प की, काया पलट की और उस रीजन को कई सारी समस्याओं से बचाया। सो, मुझे उम्मीद है कि आप सब मेरे साथ यहाँ पे जुड़ चुके हैं आज के अपने इस एथिकल डिलेमा सेशन में, जहाँ पर हम एक केस स्टडी भी पढ़ेंगे और देखेंगे कि ना केवल आईएएस ऑफिसर्स बल्कि आईपीएस ऑफिसर्स भी किस तरह से एक समाज को बदलने में अपनी मुख्य भूमिका निभा सकते हैं, खास करके लॉ एंड ऑर्डर से जुड़ी हुई समस्याएं, खास करके सोशल इश्यूज जो कि निकलते हैं वायलेंस के रास्ते पर, क्राइम के रास्ते पर, इन सभी मुद्दों को किस तरह से एक आईएएस ऑफिसर या एक आईपीएस ऑफिसर सुलझा सकता है, अपने दृढ़ निश्चय से सुलझा सकता है, वो आज हम देखेंगे। आज हम एक पुरानी केस स्टडी भी डिस्कस करेंगे। मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से ये केस स्टडी यूपीएससी ऑलरेडी पूछ चुका है, जो कि जो केस आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हम बात करेंगे operation parivartan की, एक आईपीएस ऑफिसर की सक्सेसफुल मिशन की, और देखेंगे कि किस तरह से एक आईपीएस ऑफिसर ने एक पूरे रीजन की काया पलट दी। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने इस सेशन से। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग मेरे इस सेशन में जुड़ चुके होंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि operation parivartan से भी पहले कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो 2023 और 2024 की तैयारी के लिए आप हमारा ये LIVE Foundation Batch ज्वाइन कर सकते हैं। एक अच्छा टाइम है इसे ज्वाइन करने का। इसमें आपको Live Classes दी जा रही हैं, साथ ही में आपको इसमें मेंटोरशिप दी जा रही है, Current Affairs प्रोवाइड किए जा रहे हैं, कंटेंट दिया जा रहा है एंड आप इसका फायदा उठा सकते हैं। करना क्या है, चांद लाइव का ये कोड इस्तेमाल करना है और आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे ये बैच मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कि ये पीपीटीज कहाँ से मिलेंगी। सो बेसिकली मेरी जो भी पीपीटीज हैं आपको चांद कुबा ऑफिशियल के इस टेलीग्राम चैनल से मिल जाएंगी। आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और ये पीपीटीज डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप मुझे यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं, सवाल भेज सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं केस स्टडी की। 2018 में एक केस स्टडी आई थी दोस्तों यूपीएससी की, वो केस स्टडी पहले डिस्कस करते हैं और उसी केस स्टडी से जुड़ा हुआ आज का हमारा ये operation parivartan भी है। केस स्टडी क्या कहती है चलिए देखते हैं। कहते हैं जी, it is a state where the prohibition is in force. You are recently appointed as a superintendent of police of a district notorious for illicit distillation of liquor. So एक ऐसे डिस्ट्रिक्ट में आपको एज एन एसपी अपॉइंट किया गया है जो कि हमेशा से इनफेमस रहा है, किस लिए? For notorious for illicit distillation of liquor, यानी कि अवैध शराब बनाए जाने को लेकर इनफेमस रहे इस डिस्ट्रिक्ट में आपको अपॉइंट किया गया है। The illicit liquor leads to many deaths reported and unreported and causes a major problem for the district authorities. So ये एक बहुत बड़ा इशू है क्योंकि इलिसिट लिकर बनती है, अनरेगुलेटेड होती है, अनसाइंटिफिक वे में बनाते हैं लोग और उसे कंज्यूम करने के बाद कई सारी डेथ्स होती हैं, डेथ ट्रेजेडीज होती हैं, कई सारी डेथ होती हैं जो कि रिपोर्टेड होती हैं तो सरकारी कागजों में उसे लिखा जाता है, कई अनरिपोर्टेड डेथ होती हैं इस इलिसिट लिकर के वजह से। ऐसे डिस्ट्रिक्ट में आपको अपॉइंट किया गया है एज एन एसपी। कहा गया the approach till now had been to view it as a law and order problem and tackle it accordingly. Raids, arrests, police cases and criminal trials, all these had only limited impact. The problem remains as serious as ever. So अभी तक की जो अप्रोच थी पुलिस की वो उसे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के रूप में लेकर चल रहे थे। रेड्स कंडक्ट होती थी, ट्रायल्स होते थे, क्रिमिनल्स को पकड़ा जाता था, लेकिन अब तक इसका कोई हल नहीं हो पाया है। साथ ही में इसमें लिखा था that your inspection shows that a part of the district where the distillation flourishes are economically, industrially and educationally backward. Agriculture is badly affected by the poor irrigation facility. Frequent clashes among communities gave boost to illicit distillation. No major initiative had been taken place, uh, in the past either from the government side or from social organizations to improve the situation. अब ये पूरी की पूरी केस स्टडी ऑलरेडी आ चुकी है। इस केस स्टडी से ही जुड़ा हुआ है आज का हमारा operation parivartan. एक्चुअल में एक ऐसी सिचुएशन हमें देखने को मिलती है महाराष्ट्र के एक डिस्ट्रिक्ट में, शोलापुर डिस्ट्रिक्ट का नाम आपने सुना होगा, वहां की ये कहानी है। और हाल ही में उन आईपीएस ऑफिसर को रिकॉग्नाइज किया गया, उन्हें अवार्ड दिया गया है और उनके मॉडल को महाराष्ट्र के अलग-अलग हिस्सों में अप्लाई किया जा रहा है। तो ये केस स्टडी आप यहाँ पे जो देख रहे हैं ये 2018 की केस स्टडी है। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो केस स्टडी यूपीएससी लेकर भी आता है वो समाज के अलग-अलग जगहों से, हिस्सों से, तबकों से उठाई जाती हैं और उन केस स्टडीज को कैसे आप इफेक्टिवली सॉल्व कर सकते हैं। और इस तरह की अगर केस स्टडी फ्यूचर में आती है तो आज का जो हमारा operation parivartan हम पढ़ने वाले हैं, आप इसे कोट करके आइए, आपको अच्छे नंबर इसमें मिलने की उम्मीद है। सो ये केस स्टडी के साथ हम शुरुआत करते हैं। I welcome you all. So good evening, good evening, good evening all. Durbajit, Kanak and Komal Verma, सबका स्वागत है यहाँ पे जो लोग जुड़ चुके हैं। ज्योति शर्मा, चलिए। सो, ये केस स्टडी आपने पढ़ी। अब हम बात करने वाले हैं एक आईपीएस ऑफिसर, 2012 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं, महिला आईपीएस ऑफिसर हैं, जिनका नाम है मिस तेजस्वी, तेजस्वी सतपुते। ये 2012 बैच के आईपीएस ऑफिसर महाराष्ट्र कैडर से बिलोंग करती हैं मिस तेजस्वी। 2012 के बाद इनको पहली बार 2020 में एसपी के रूप में अपॉइंट किया जाता है सोलापुर डिस्ट्रिक्ट में। सो सोलापुर डिस्ट्रिक्ट जो है उसका जो रूरल डिस्ट्रिक्ट है, बेसिकली रूरल पुलिस डिस्ट्रिक्ट जो है, वहां पर 2020 में ये एसपी के रूप में यानी कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के रूप में तैनात किया जाता है, इनको अपॉइंट किया जाता है। ये इस, इस डिस्ट्रिक्ट में इनका दूसरी बार एक्सपोजर था। इससे पहले भी 7 बरस पहले मिस तेजस्वी इस डिस्ट्रिक्ट में आ चुकी थी एज अ प्रोबेशनल ऑफिसर, यानी कि ट्रेनिंग के दौरान, प्रोबेशन के उस पीरियड के दौरान इन्हें यहां पर ट्रेनिंग के लिए भेजा गया था। जो ऑन साइट ट्रेनिंग होती है उसके लिए इन्हें कुछ हफ्तों के लिए सोलापुर में भेजा गया था, जहां पर इन्होंने ऑलरेडी वहां की लोकल जो इशू है उसे आइडेंटिफाई कर लिया था। सो 2020 में एसपी के रूप में आती हैं, लेकिन 2013 में ही ये पहली बार इस जगह पर आई थी जब तभी इन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया था कि ये जो डिस्ट्रिक्ट है इसकी ये समस्या है। सो सात साल बाद जब इन्हें दोबारा मौका मिलता है मिस तेजस्वी को एज एन एसपी उस डिस्ट्रिक्ट में आने का, तो इनके पास एक क्लैरिटी ऑफ थॉट थी। Already she knew what she was going to do, already she was aware what her target was. So जब ये 2020 में एसपी के रूप में आती हैं तो इनको पता था कि इस डिस्ट्रिक्ट की जो सबसे बड़ी समस्या है वो है इलिसिट लिकर, यानी कि अवैध रूप से तैयार की जाने वाली शराब, वो इस डिस्ट्रिक्ट की सबसे बड़ी समस्या है। ये डिस्ट्रिक्ट जो है 2020 तक आते आते हमें देखने को मिलता है कि हर जगह इनफेमस हो चुका था। काफी ज्यादा इनफेमस इसलिए हो गया था क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट ना केवल अपने डिस्ट्रिक्ट के लोगों को यहां से इलिसिट लिकर सप्लाई की जा रही थी, बल्कि यहां प्रोड्यूस होने वाली इलिसिट लिकर आसपास के डिस्ट्रिक्ट्स में भी सप्लाई की जा रही थी। और क्योंकि ये एक बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट है, आप देखिए दिस इज सोलापुर, और यहां से आप ये देख रहे होंगे लाइन, तो ये लाइन के इधर जो है ये कर्नाटका है, ये महाराष्ट्र है, आप पुणे देख रहे हैं, मुंबई। सो सोलापुर से यहां पर जो क्रॉस बॉर्डर जो है सप्लाई हो रही थी इलिसिट लिकर की, साथ ही में जो आसपास के डिस्ट्रिक्ट्स हैं। So Solapur was completely you know infamous at this point of time. 2020 में यहां पर काफी ज्यादा इनफेमस हो चुका था ये डिस्ट्रिक्ट। किस लिए? एक समस्या की वजह से, दैट इज इलिसिट लिकर की डिस्टिलेशन यहां हो रही थी। अब क्या ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम था या फिर कोई पर्टिकुलर एक माफिया है इसके पीछे, या फिर कोई पर्टिकुलर माफिया ना होकर कुछ लोग जुड़े हुए हैं, कौन है ये इन्होंने आते ही आइडेंटिफाई किया। इन्होंने सबसे पहले, जैसे हम ऑलरेडी जब भी हमारी केस स्टडी हम, हम सॉल्व करते हैं, वो उन्होंने यहां पर वैसे ही किया। इन्होंने आके आइडेंटिफाई किया कि ये प्रॉब्लम आखिर परसिस्ट क्यों करती है। उस कारण तक मैं आपको लेके जाऊं उससे पहले मैं आपको इस प्रॉब्लम की ग्रेविटी समझाना चाहता हूं। आपको लग सकता है कि यार इलिसिट लिकर आखिर इतना बड़ा प्रॉब्लम थोड़ी ना होगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इलिसिट लिकर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, यानी कि अवैध शराब जो बनाई जाती है भारत में, ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। इसका अंदाजा आप इस फैक्ट से लगा सकते हैं कि 2016 से लेकर 2020 के बीच में भारत में 6000 से ज्यादा लोगों की डेथ होती है इलिसिट लिकर पीने की वजह से। जो अवैध रूप से शराब बनाई जाती है उसकी वजह से 6000 लोगों की डेथ होती है पांच वर्ष में। और उसमें भी हमें देखने को मिलता है कि कई सारी स्टेट्स हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश में इस पीरियड के दौरान 1200 डेथ हुई, इसी तरह से छत्तीसगढ़ में 500 डेथ होती हैं, कर्नाटका में 900 से ज्यादा डेथ होती हैं इलिसिट लिकर की वजह से, पंजाब में 725 डेथ होती हैं। सो आप देख रहे हैं कि बहुत बड़ा इशू है और बहुत ही बड़ा सवाल खड़ा करता है प्रशासन के ऊपर, लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर। सो पुलिस की एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है इसको लेकर। She was aware about this responsibility and she was ready to take on this challenge.
इसीलिए जब ये इस डिस्ट्रिक्ट में मिस तेजस्वी आती हैं एज एन एसपी, तो उन्होंने आके सबसे पहले ये रिकॉग्नाइज किया कि आखिरकार इस डिस्ट्रिक्ट की ये समस्या है क्यों, कितनी बड़ी समस्या है, कहां कहां हमें काम करना है, वो सब इन्होंने आके आइडेंटिफाई किया। क्या इन्होंने पाया, मैं आपको वैसे बता देता हूं कि जनरली जिस जिस जगह पर इलिसिट लिकर को प्रोड्यूस किया जाता है, जिस जिस एरिया में इलिसिट लिकर को प्रोड्यूस किया जाता है, ये वहां की आम समस्या है। सो, आप यहां पर जो देखेंगे ये सिर्फ और सिर्फ सोलापुर की पिक्चर नहीं है, सोलापुर के अलावा भी जहां जहां पर इलिसिट लिकर प्रोड्यूस की जाती है वहां पर भी आपको सिमिलर सिचुएशन देखने को मिलेगी, जहां पे आप पाएंगे कि कुछ कम्युनिटी हो सकती है या कुछ ऐसे लोग जो कि बेरोजगार हैं, कुछ ऐसे लोग जो कि क्विक मनी बनाना चाहते हैं, वो लोग इस तरह के जॉब्स में इन्वॉल्व होते हैं, खास करके वो लोग जो बेरोजगार हैं वो इसमें इन्वॉल्व होते हैं। सो, इन्होंने भी यही पाया, जब वो, वो यहाँ पर आइडेंटिफाई करती हैं तो इन्हें पता चलता है that there were two thousand, sorry, two hundred hooch black spots, 200 ऐसी जगहें थी जहां पर इलिसिट लिकर या तो बनाई जा रही है या फिर उसे सेल किया जा रहा है। सो इनको मिलता है कि 70 प्लेसेस लगभग ऐसे थे जहां पर इलिसिट लिकर को यानी कि अवैध शराब को बनाया जा रहा था, प्रोड्यूस किया जा रहा था, और लगभग लगभग 120 जगहें ऐसी थी जहां पर बनाया नहीं जा रहा था, जहां पर इस लिकर को सेल किया जा रहा था। सो हो सकता है कि कोई एक घर हो जिससे सेल किया जा रहा है, कोई गोडाउन हो जिससे सेल किया जा रहा है, कोई फैक्ट्री हो जिससे सेल किया जा रहा है, और ये सेल होकर आसपास के डिस्ट्रिक्ट्स में भी जा रही थी और आसपास की स्टेट्स में भी जा रही थी। ये इन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया। सो पहले तो इन्होंने जीरो इन किया कि कौन से हॉट स्पॉट्स हैं जहां पर इन्हें एक्शन लेना है। फिर इनको देखने को मिलता है दैट ये जो 70 हॉट स्पॉट्स थे जहां पर इलिसिट लिकर बनाई जा रही थी, ऐसा नहीं है कि ये पहली बार आती हैं और इन्होंने ही यहां पर आके संज्ञान लिया इस समस्या का, ऐसा नहीं है। She found कि भाई यहां पर ये जो 70 जगहें हैं जहां पर इलिसिट लिकर बनाई जा रही है, पुलिस अगर यहां जाना भी चाहे तो पुलिस जा नहीं पाती है, क्योंकि जब पुलिस के लोग वहां जाते हैं तो उनके ऊपर हमला हो जाता है, वहां के जो लोग हैं वो उनके ऊपर हमला कर देते हैं। आपने कल भी अगर देखा होगा तो कल हरियाणा के रोहतक में पुलिस की एक पार्टी जाती है एक, एक अवैध मकान को गिराने के लिए। वो मकान था एक ड्रग डीलर का। जब पुलिस वहां पहुंचती है तो पुलिस के ऊपर हमला करने की कोशिश की गई। इसी तरह से कल एक दो और न्यूज आप यहां पर पढ़ी होंगी आपने, जहां पर पुलिस जाती है, पुलिस पार्टी गई और बुलडोजर्स वगैरह लेकर गई, पुलिस के ऊपर हमला कर दिया गया, पूरी की पूरी सोसाइटी मिलकर पुलिस के ऊपर हमला कर देती है, पुलिस को मजबूरन वापस आना पड़ता है। अब ये समस्या सबसे बड़ी समस्या थी जो कि इन्होंने आइडेंटिफाई की कि यार 70 जगहें ऐसी हैं जहां पर इलिसिट लिकर बनाई जा रही है, सबको पता है, एडमिनिस्ट्रेशन को भी पता है, लेकिन वहां पर पुलिस पहुंच ही नहीं पा रही है। ये सबसे बड़ी समस्या है जिसको इन्होंने आइडेंटिफाई किया। सो, एक तो ये इन्होंने आइडेंटिफाई किया, दूसरा इन्होंने ये आइडेंटिफाई किया कि यहां पर कोई माफियाज एज सच नहीं है, यहां पर कौन इलिसिट लिकर बना रहा है वो इन्होंने आइडेंटिफाई किया और इन्होंने पाया कि बंजारा कम्युनिटी है वहां पे जो कि इस पूरे के पूरे गैर कानूनी धंधे में लगे हुए थे। सो इन्होंने दोनों चीजों को आइडेंटिफाई किया कि कहां बनाई जा रही है, कौन बना रहा है और वहां पे अब तक एक्शन क्यों नहीं हुआ। ये तीनों चीजों को आइडेंटिफाई करना सबसे पहला कदम इन्होंने यहां पर उठाया। तो 70 प्लेसेस जहां बना रहे, कौन बना रहा है, बंजारा कम्युनिटी है वहां की, और क्यों बना रहे हैं, क्योंकि पुलिस अब तक वहां पहुंच नहीं पाई है। सो ये नाउ ये आइडेंटिफाई करने के बाद इन्होंने शुरुआत की operation parivartan की। operation parivartan शुरू होता है सितंबर 2021 में। सो 2020 में इनकी पोस्टिंग होती है। दोस्तों आप एक चीज को मानकर चलें, एक चीज को जानकर चलें कि जब आप एक आईपीएस ऑफिसर हैं या आईएएस ऑफिसर हैं, जब एक डिस्ट्रिक्ट में जाते हैं तो वहां पे सबसे पहले आपको कुछ समय चाहिए होता है वहां की समस्याओं को समझने के लिए। इसीलिए देखिए जब आपने आपने अपने यूपीएससी की तैयारी के समय पढ़ा होगा, प्रकाश सिंह कमेटी की रिपोर्ट आई थी, प्रकाश सिंह की जो जजमेंट आई थी, सॉरी जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो जजमेंट आई थी, प्रकाश सिंह की जजमेंट है, 2006 की जजमेंट है, रिटायर्ड डीजीपी यूपी पुलिस के हैं, उनकी जजमेंट है यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की। तो प्रकाश सिंह की जो पुलिस रिफॉर्म्स वाली जो जजमेंट आई थी उसमें भी यह कहा गया था कि जब एक एसपी को किसी डिस्ट्रिक्ट में पोस्ट किया जाता है तो उसे कम से कम दो साल तक वहां पे रहने का समय दिया जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि पहला एक वर्ष तो उनको वहां की समस्याओं को समझने में ही निकल जाता है, कम से कम छह महीने वहां की समस्या को समझने में निकल जाते हैं। वही इनके केस में हमें देखने को मिलता है कि 2020 में इन्हें लाया जाता है सोलापुर में एंड 2020 के बाद इन्हें आइडेंटिफाई करने में समय चला जाता है और सितंबर 2021 में, यानी कि लगभग 9 महीने बीत जाने के बाद सितंबर के भी, आई मीन 2021 के भी, उसके बाद इन्होंने यहां पर अपना operation parivartan शुरू किया। नाउ अगर आपसे पूछ भी लिया जाए कि why at least two years of tenure should be there, interview में मान लीजिए आपसे पूछ लिया कि एक आईपीएस ऑफिसर को कम से कम दो साल की टेन्योर एक एसपी के रूप में मिलनी चाहिए, तो क्यों मिलनी चाहिए? आप इस एग्जाम्पल को वहां पे कोट कर सकते हो कि सर 2020 में मैडम को वहां पे प्लेस किया गया था एसपी के रूप में, इन्होंने पहले एक वर्ष में तो प्रॉब्लम्स को समझा और उसके बाद दूसरे वर्ष में operation parivartan चलाया जिसे सक्सेसफुली कंप्लीट किया। So this is an example जो कि वहां पे आप कोट करके आ सकते हो। खैर, सो 2021 के सितंबर में इन्होंने ये ऑपरेशन चलाया एंड इसमें एक बहुत ही बढ़िया इन्होंने ऑपरेशन फोर पॉइंट ऑपरेशन था इनका, जिसमें इनकी रेड्स भी आ जाती हैं, जिसमें इनकी काउंसलिंग, सो सॉफ्ट पुलिसिंग का भी हमें एक नमूना यहाँ पे देखने को मिलता है, एक एग्जाम्पल हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। सो इनका जो operation parivartan था, it was a four point four point plan. वो फोर पॉइंट एक्शन प्लान क्या है, मैं एक एक करके आपको समझाता जाऊंगा।
जिसमें दो एक्शन कौन से कौन से थे। पहले तो इनका था soft policing. So soft policing में क्या आ जाता है, लोगों के साथ संवाद स्थापित करना, लोगों के साथ कम्युनिकेट करना, लोगों से काउंसलिंग करना, उनकी उनकी समस्या को समझकर उनकी समस्या का समाधान देना, यह पहला पॉइंट आता है। आपने अगर चक्रव्यूह मूवी अगर आपने देखी होगी, वो जो अर्जुन कपूर वाली, अर्जुन रामपाल वाली थी शायद वो मूवी, जिसमें चक्रव्यूह, जिसमें वो आईपीएस बनते हैं, आईपीएस बन के वो एक नक्सल एरिया में जाते हैं। आपने देखा होगा कि गांव में जैसे ही उनकी गाड़ी जाती है तो वो गांव के जो लोग थे, नक्सल एरिया के जो लोग थे, वो काफी डरे हुए थे उनसे। उन्होंने एक बहुत ही अच्छा सा जेंटल सा जेस्चर दिया, किसी बच्चे को चोट लग गई तो उसे वहां पे उनकी मरहम पट्टी खुद की। अब इसे बोलते हैं सॉफ्ट पुलिसिंग, जहां पर पुलिस अपनी सॉफ्ट साइड जो है लोगों के सामने रखती है, जो लोगों के मन में डर बना हुआ है उसे खत्म करती है, इसे सॉफ्ट पुलिसिंग बोल देते हैं। तो इनका जो पहला एजेंडा था, पॉइंट था, वो था सॉफ्ट पुलिसिंग के ऊपर फोकस, कि पुलिस को सिर्फ आप एक डर के रूप में मत देखिए, आप उनसे बात कर सकें, इस तरह की एनवायरनमेंट को बनाना सॉफ्ट पुलिसिंग का हिस्सा है। So first point was soft policing method इन्होंने इस्तेमाल किया। Second was the crackdown. So again जैसे आपने पढ़ा होगा carrot and stick policy, again carrot and stick policy go hand in hand. आप दोनों मेथड्स को हैंड इन हैंड लेके चलते हो। Good boy bad boy strategy आपने सुनी होगी, वो good boy bad boy strategy को भी आप इस्तेमाल कर सकते हो और वही हमें यहां पे देखने को मिलता है। Alright, so soft policing method के साथ साथ क्रैकडाउन स्ट्रेटेजी थी, कैसे, चलिए देखते हैं। सबसे पहले फ्रीक्वेंट बट साइंटिफिक रेड्स। इन्होंने क्या किया, जो वो भट्टीज थी, जो लिकर बनाने वाली जगहें थी, वहां पर रेड्स मारना शुरू किया। वहां पर इन्होंने समझा कि रेड्स करनी चाहिए ताकि वो जो भट्टियां हैं उन्हें डिस्ट्रॉय किया जा सके। इनिशियली इन्होंने क्या किया, इनिशियली इन्होंने दो से तीन महीनों के अंदर अंदर एक रेड कंडक्ट की जाती थी। सो let's say 60 to 90 days के अंदर अंदर एक रेड कंडक्ट होती थी, क्योंकि रेड कंडक्ट करना इतना आसान नहीं था। मैंने आपको बताया कि पूरी की पूरी बंजारा कम्युनिटी इसमें इन्वॉल्व थी, उसमें लगभग 600 परिवार थे जो कि इस पूरे के पूरे बिजनेस में इन्वॉल्व थे, इलीगल बिजनेस में इन्वॉल्व थे। सो जैसे ही कोई छोटी सी पुलिस की पार्टी जाती थी, वो पथराव करके पुलिस को वापस भेज देते थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने शुरुआत में लगभग 100 टू 200 ऑफिसर्स की एक टीम को गठित करना और उस टीम को भेज देना वहां पर रेड करने के लिए। 100-150 पुलिस वालों को देखकर बंजारा कम्युनिटी पीछे हट जाती थी, वो लोग पीछे हट जाते थे, पुलिस वाले वहां जाते थे, उनकी जो भट्टियां हैं जो लिकर बनाने के लिए इस्तेमाल हो रही थी जो भट्टी, उसे डिस्ट्रॉय करके आ जाते थे। लेकिन फिर भी इसका असर हमें देखने को नहीं मिला, विच she accepts. वो कहती है कि यार 90 दिन में हमारी पुलिस वहां जा रही है, 90 दिन में एक दिन उनका नुकसान कर दिया, बाकी के 89 डेज क्या, बाकी के 89 days they were free, they were producing the liquor as much as they wanted. So ये स्ट्रेटजी काम नहीं करती है। Then she had to redesign the strategy. उनको और ज्यादा बेहतर वे से समझना पड़ा कि यार थोड़ा सा और डीप में जाते हैं, आखिर हम देखते हैं कि हमारे से गलती क्या हो रही है। और ये एक अच्छे लीडर की निशानी होती है कि लीडर जब एक पथ पर चल पड़ता है, अगर कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है तो लीडर उस प्रॉब्लम को इंट्रोस्पेक्ट करता है और जानने की कोशिश करता है कि आखिर मैं गलती कहां कर रहा हूं कि रिजल्ट नहीं आ रहा, because my man power I am using, my resources I am using, but still the results are not there, इसका मतलब कुछ गलती हो रही है। सो इंट्रोस्पेक्ट करना, हर कदम पे इंट्रोस्पेक्ट करना जरूरी हो जाता है। वही इन्होंने किया कि हर 90 दिन में अगर मेरी टीम वहां जा भी रही है, 90 दिन में मान लो जाकर एक दिन हमने भट्टी तोड़ दी, अगले 80-90 दिन वो है, अगले लगभग 89 डेज जो है वो फिर से वही बिजनेस करेंगे बिना किसी डर के। तो इन्होंने अपनी स्ट्रेटजी को यहां पर चेंज किया एंड इन्होंने ये कहा कि भाई the answer would be scientific raids. Scientific raids का क्या मतलब है, कैसे साइंटिफिक रेड्स को कंडक्ट किया जा सकता है। सो फिर इन्होंने समझने की कोशिश की कि आखिरकार इलिसिट लिकर को बनने में एक बैच को, मान लीजिए आज मैं इलिसिट लिकर बनाना प्रोड्यूस करना शुरू करता हूं, मैं कर नहीं रहा हूं, मतलब एक एग्जांपल ले रहा हूं कि एक बैच को मुझे प्रोड्यूस करना है, ठीक है, आज से कितने दिन में वो इलिसिट लिकर बनेगी। तो इनको समझ आया कि भाई एक बैच जो है वो 72 आवर्स में तैयार होता है, लगभग 3 दिन ऐसा होता है कि 3 दिन लग जाते हैं कि आज आपने लिकर का एक बैच तैयार करना की कोशिश की और वो 72 घंटे में जाकर तैयार होगा। यानी कि अगर आज पुलिस वाले गए हैं तो आज के लगभग थर्ड डे दोबारा जाना पड़ेगा, फिर थर्ड डे दोबारा जाना पड़ेगा, फिर दोबारा जाना पड़ेगा। सो इस तरह से साइकिल के अंडर, साइकिल की फॉर्म में यहाँ पे पुलिस वालों को जाना पड़ेगा। सो let's say आज अगर पुलिस वाले गए, वहां की जो भी इलिसिट लिकर की भट्टियां थी उन्हें डिस्ट्रॉय करके आ गए, ऑलरेडी अगर कोई शराब बन भी गई होगी तो उसे डिस्ट्रॉय कर दिया, फिर उसके बाद 3 दिन लगने, अगले 3 दिन बाद दोबारा शराब बनेगी, तो उससे पहले ही जब वो शराब को उतारे भट्टी से, पुलिस वाले दोबारा पहुंच जाते थे, डिस्ट्रॉय कर देते थे, फिर पुलिस वाले दोबारा पहुंच जाते थे, 6 दिन बाद दोबारा पहुंच के डिस्ट्रॉय कर दिया। सो ऐसे में हुआ क्या, ऐसे में पूरे के पूरे बिजनेस की बैक, बैकबोन ही टूट गई, क्योंकि जैसे ही वो बिजनेस वो, अ, इलिसिट लिकर बनाते, पुलिस का सायरन बज पड़ता और पुलिस वाले पहुंच जाते, वो फिर कहते यार फिर से आ गए, फिर दोबारा वो पुलिस तोड़कर भट्टी चली जाती, दोबारा वो भट्टी को बनाकर दोबारा लिकर बनाने की कोशिश करते, 3 दिन बाद फिर पुलिस वाले वहां पे पहुंच जाते, स्वागत नहीं करोगे हमारा, सो पुलिस वाले दोबारा तोड़ देते, फिर 3 दिन बाद दोबारा ये रिपीट हो रहा है। सो ऐसे साइंटिफिकली मैडम ने ये तय किया कि हम वहां पर रेड्स कंडक्ट करेंगे और अपने स्टाफ को अपनी साइड किया। She was very, she is a very good manager, she is a very good leader. इन्होंने अपनी टीम को अपनी साइड किया और कहा कि भाई देखो कुछ ही महीनों की बात है, विजनरी लीडर्स का यही काम है कि they know कि अगर मैं इस डायरेक्शन में चलता हूं तो कुछ ही महीनों में मुझे सक्सेस मिल जाना चाहिए।
She convinced her team to work hard and उन्होंने हर तीन दिन पे रेड की और हर तीन दिन में 100, 150, 200 पुलिस वाले जाते थे, रेड करके भट्टियों को डिस्ट्रॉय करके आ जाते थे। इतना ही कर रहे थे और कुछ नहीं। इतने में कुछ महीनों में रिजल्ट आना शुरू हो गया और जो इलिसिट लिकर की जो भट्टियां थी वो टूटने पर जो वहां के लोग थे वो अपने आप से मजबूर हो गए कि यार अब तो पुलिस वाकई में हमें काम नहीं करने दे रही है। अब वो पुलिस से बात करने के लिए भी रेडी हो गए कि भाई आखिरकार तुम चाहते क्या हो, और पुलिस के साथ अब क्योंकि वो बात करने के लिए रेडी हो गए, सो स्टिक फिर carrot, stick carrot, stick carrot. अब पुलिस के साथ बात होगी तो उसे इन्होंने कहा सेकंड पॉइंट एजेंडा है, that is counselling. मैंने कहा ना operation parivartan was a four point agenda, जिसमें पहले उन्होंने क्रैकडाउन किया, दूसरा था काउंसलिंग। सो काउंसलिंग अब यहां पर क्या होगी, यहां पे पुलिस खासकर की मिस तेजस्वी खुद वहां पर जाती हैं और वहां के लोगों से बातचीत करती हैं, उनकी समस्या को समझने की कोशिश करती हैं and she tries to understand कि आखिरकार आप इस बिजनेस में क्यों लिप्त हो। वहां पर शुरुआत में इनकी काउंसलिंग को भी कुछ खास सक्सेस नहीं मिलता है क्योंकि बिजनेस में लगे हुए थे वहां के मेल मेंबर्स, लेकिन काउंसलिंग में आते थे या तो बच्चे, वहां की महिलाएं, वहां के जो बुजुर्ग थे जिनका इस लिकर से ज्यादा कुछ लेन देन नहीं था, वो लोग आके काउंसलिंग में बैठ जाते थे। मेल मेंबर्स को डर लगता था कि पुलिस अरेस्ट कर लेगी, इसलिए वो आते ही नहीं थे, वो छुप जाते थे। महिलाएं, बच्चे और बुजुर्ग उस काउंसलिंग में आके बैठ जाते थे। बट अगेन आईपीएस ऑफिसर हैं, समझदार हैं, she know how to handle the situation. इन्होंने क्या किया, उन लोगों से जानना शुरू किया कि आखिरकार आप ये बिजनेस क्यों कर रहे हैं, what is the requirement. So again उन्होंने यहां पर उन्हें बताया कि हम यहां पर लगभग पांच हजार रुपए पर भट्टी कमाते हैं और हर परिवार के पास लगभग तीन भट्टी हैं। सो ये हमारा मेन सोर्स ऑफ इनकम बना हुआ है। सो लगभग फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज पर भट्टी यहां पर फैमिली कमा रही है एक दिन में, जिसके थ्रू आई मीन एक uh, कुछ साइकिल में जिसके थ्रू हमारा घर चल रहा है। तो यहां पर उन्होंने बताया कि भाई ऑन एन एवरेज हम पांच हजार रुपए पर भट्टी कमा रहे हैं। सो तीन भट्टी अगर एक घर में तो लगभग पंद्रह हजार रुपए हम कमा लेते हैं और हमारे पास कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। उन्होंने बताया कि भाई जब ब्रिटिशर्स का टाइम था, ये हमारी समस्या बहुत पुरानी है। सो इन लोगों ने बताया, बंजारा कम्युनिटी ने बताया, बंजारा कम्युनिटी ने क्या बताया कि मैडम हम शौक से नहीं कर रहे हैं, सिर्फ पैसा एक वजह नहीं है, हमारी समस्या और गहरी है। इन्होंने उसकी समस्या को समझा, इन्होंने पूछा तो उन्होंने बताया कि मैडम जो ब्रिटिशर्स का समय था तब बंजारा कम्युनिटी को क्रिमिनल ट्राइब के रूप में ब्रांडिश किया गया था, हमें लेबल किया गया था क्रिमिनल ट्राइब। और वो बंजारा कम्युनिटी को जब ब्रिटिशर्स के टाइम में क्रिमिनल ट्राइब के रूप में ब्रांडिश या लेबल किया गया था, वो छवि हमारी आज तक चल रही है। ब्रिटिशर्स को गए सत्तर साल हो गए, लेकिन वो जो छवि ब्रिटिशर्स इनके लिए छोड़कर गए थे वो आज तक इनके साथ जुड़ी हुई है, जिसकी वजह से बंजारा कम्युनिटी के ऊपर कोई भरोसा नहीं करता, जिसकी वजह से बंजारा कम्युनिटी के लोगों को कोई बिजनेस नहीं करने देता, जिसकी वजह से बंजारा कम्युनिटी के लोगों को कोई जॉब नौकरी कुछ नहीं देता, जिसकी वजह से हमें मजबूरी में यह काम करना पड़ता है because we have no other source of income.
ये समझने के बाद मैडम ने उन्हें अपनी तरफ से अपना वर्जन समझाया। मैडम ने उन्हें बताया, मैडम तेजस्वी ने उन्हें बताया कि भाई देखिए, ये आपको ऐसा लग रहा है कि बंजारा कम्युनिटी को जो है आपको जो बताया गया है वो ये कि आपको क्रिमिनल ट्राइब के रूप में यहाँ पे लेबलिंग की गई है, लेकिन आप थोड़ा सा और पीछे चले जाइए, ब्रिटिशर से भी पीछे चले जाइए, तो बंजारा कम्युनिटी का अपने आप में एक बहुत ही रिच, बहुत ही पावरफुल इतिहास रहा है। इन्होंने उन्हें बताया और उनका जो कॉन्फिडेंस था वो जगाया। This is what leaders do, this is what leaders do. उनका बिजनेस ही, उनका काम ही यही होता है लीडर्स का कि जो लोग लो फील कर रहे हैं, जो लोग दबे हुए हैं, उनका कॉन्फिडेंस जगाना। And this is what she did. उन्होंने बताया कि बंजारा कम्युनिटी के जो एंसेस्टर्स हैं उन्होंने किस तरह से अपना जो इतिहास है वो रचा है, उन्होंने किस तरह से ट्रेड एंड कॉमर्स में पूरे देश की मदद की है, उन्होंने किस तरह से एक जगह से सामान खरीदकर दूसरी जगह पर बेचा है और कितनी रिच कम्युनिटी हुआ करती थी। ये इतिहास उन्हें बताकर उनका स्वाभिमान जगाया। So this is how the whole psychology was changed. यहां पर, यहां पे उन्होंने लिखा भी है that it was the अस्मिता का उन्होंने यहां पर मुद्दा बनाया। सो, उन्होंने क्या कहा, I told them that the Banjara community has a rich heritage and their ancestors were businessman before the British notified them as criminal tribes. Asmita aspect struck a chord with them. So again आप किसी को याद दिलवाओ ना कि यार तुम्हारे एंसेस्टर्स तो बहुत ही महान थे, तुम्हारे एंसेस्टर्स की तो हर जगह रिस्पेक्ट होती थी, तो एक जो सेल्फ रिस्पेक्ट वाला जो पहलू है ना वो आ ही जाता है और वो यहां पर भी आ गया और कम्युनिटी का एटीट्यूड एकदम चेंज हो जाता है। खुद को लेकर जो एटीट्यूड था, नेगेटिव एटीट्यूड था कि हमें तो क्रिमिनल ट्राइब कहा गया है, वो चेंज हो गया, पिक्चर चेंज हो गई और now they became ready, now the people became ready. उन्होंने यहां पर अब सारी समस्याएं गिनवानी शुरू की और थर्ड पॉइंट यहां आ जाता है। यहां पर पुलिस ने इंटरवीन करना शुरू कर दिया जब कोई इन्हें पैसा नहीं देता था। बंजारा कम्युनिटी के लोगों ने कहा कि देखो जी हम तो बिजनेस करने को रेडी हैं, लेकिन बैंक हमें लोन नहीं देता, हम जॉब करना चाहते हैं, हम इस फैक्ट्री में गए थे जॉब करने के लिए लेकिन वहां के लोगों ने हमें जॉब नहीं दिया। तो यहां पर पुलिस ने खुद से इंटरवीन करना शुरू कर दिया और बैंकों से बात करके इन्हें जॉब दिलवाना या इन्हें पैसा लोन दिलवाना शुरू कर दिया। सो यहां पर ये थर्ड पॉइंट है इनका, क्या इंटरवेंशन करना, intervention in what, intervention in loans, intervention in jobs. Alright, so intervention करना शुरू कर दिया जॉब्स के लिए और लोन के लिए। नाउ इसमें लिखा है that since the most of the family did not have valid paper work, so basic identification का इनका कोई डॉक्यूमेंट इनके पास नहीं था। यहां पे फोर्थ पॉइंट आ जाता है। यहां पर जो फैमिलीज थी उनको स्किल ट्रेनिंग करवाना शुरू किया, राइट। सो जो फैमिलीज अभी तक जिनकी जमीन पर भट्टियां चल रही थी उनमें से कुछ लोग उस जमीन को, अब क्योंकि भट्टी तो चलने नहीं दी जा रही, सो कुछ लोग उस पर एग्रीकल्चर करना शुरू कर देते हैं। जिनके पास जमीन नहीं है, जिनके पास स्किल है, उन्होंने क्या किया, कोई कार मैकेनिक बन गया, कोई प्लम्बर बन गया, इस तरह से अपने अलग-अलग जॉब ढूंढने शुरू कर दिए। और याद रखें कि ये सारा एक वर्ष के अंदर अंदर, सिर्फ वन ईयर के अंदर अंदर सारी कहानी पलट रही है। सो यहां पर हमें देखने को मिलता है। The fourth point is परिवर्तन उद्योग। परिवर्तन उद्योग, परिवर्तन उद्योग यह है इनका फोर्थ एजेंडा है या फोर्थ एक्शन प्लान था। इसमें स्किल डेवलपमेंट पे इन्होंने काम किया। स्किल डेवलपमेंट के लिए कैसे, now as a part of which nearly 45 days training program was started for women. जो महिलाएं हैं उनके लिए यहाँ पे 45 डेज का ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया, जहां पर महिलाओं को स्विंग मशीन जो है, जो कपड़ा सिलने वाली मशीन्स हैं, वो चलाने की ट्रेनिंग दी गई। उसके बाद पुलिस ने यहां पर ही जो लोकल फर्म्स हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट करके इन महिलाओं को ऑर्डर भी दिलवाए। Later schools came forward to place order for uniform, तो स्कूल से यूनिफॉर्म का ऑर्डर दिलवा दिया। जो लोकल कपड़ा बनाने वाली जो फर्म्स हैं, शर्ट्स टी शर्ट्स बनाने वाली जो फर्म्स हैं, उनसे इनको ऑर्डर दिलवाने शुरू किए। So this is the fourth agenda, जहां पर स्किल ट्रेनिंग के साथ साथ क्या ऑर्डर्स दिलवाए ताकि उनका बिजनेस रन हो सके। So she says that she has been rewarded with the position, uh, a positive feedback not only from the government but also from the members of the local community. इस पूरे के पूरे एफर्ट को सराहा गया। सरकार ने तो सराहना ही था, आसपास के जो ऑफिसर्स थे उन्होंने तो इसकी, इनकी जो एफर्ट्स थे उनकी सराहना की ही, बट बंजारा कम्युनिटी के लोगों ने भी जब उनको पता लगा ना कि यार हमारी लाइफ तो वाकई में चेंज हो गई, अब पुलिस वाले हमें परेशान नहीं कर रहे, लोग हमें रिस्पेक्ट दे रहे हैं, हम खुल के जी सकते हैं, हमें डर नहीं है कि हम बाहर गए तो हमें अरेस्ट कर लिया जाएगा। जब लोगों की जिंदगी में यह परिवर्तन आया तो लोगों ने अच्छा फीडबैक देना शुरू किया, लोगों की आंखें खुली। जब वहां के बंजारा कम्युनिटी के लोगों की आंखें खुली, उन्होंने भी इस पूरे के पूरे कदम की सराहना करनी शुरू की। एक महिला का इन्होंने एग्जाम्पल दिया अपने इंटरव्यू में, कहा that a woman who had married into the family in Solapur did not knew did not know her in-laws were in this hooch business. She often fought with them about it. When they finally had to give up the hooch making after the intervention of the police, this young woman came to thank us. That for me was really satisfying. So महिलाओं की जिंदगी में परिवर्तन आप देख रहे हैं कि कितना बड़ा आ जाता है, क्योंकि ये महिला को पता भी नहीं था कि उनके इन लॉज जिनकी फैमिली में वो जा रही हैं वो इस इलिसिट लिकर के बिजनेस में लगे हुए हैं। उनके साथ आप, आपस में इनकी लड़ाई रहती थी, लेकिन जब ये पूरा का पूरा बिजनेस बंद हो गया इलिसिट लिकर का, और जब इन सभी ट्राइब के लोगों में you know change आ गया लाइफ में, तब वो महिला आकर इन्हें thank करती है, तो कितनी सेटिस्फेक्शन वाली बात है, आप खुद समझ सकते हैं। Alright, so that is there. इसके बाद हमें और भी देखने को मिलता है कि एक साल के अंदर अंदर सक्सेस इन्होंने पाया और पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट की काया को पलट के रख दिया। और हमें देखने को मिलता है कि लगभग 80 परसेंट भट्टियां जो हैं वो एक साल के अंदर अंदर शट डाउन हो गई। 80 परसेंट भट्टियों के साथ साथ 650 ऐसी फैमिलीज जो कि इस पूरे के पूरे इलिसिट लिकर के बिजनेस में इन्वॉल्व थी, उन्हें एक नई आज़ादी मिलती है, उन्हें नई आज़ादी का एहसास होता है। साथ ही में इनको अब अवार्ड भी दिया गया है, जो फिक्की है, that is Federation of Indian Chambers and Commerce and Industry, उनकी तरफ से भी smart policing special jury award इन्हें operation parivartan की वजह से दिया गया है। So this is how she with her four point agenda, four point program changed the whole scenario in Solapur district. इन इस डिस्ट्रिक्ट को ही नहीं बल्कि इसके आसपास के जो जगह हैं, चाहे वो आसपास के डिस्ट्रिक्ट हैं जैसे बीड़, उस्मानाबाद, ये सबको, और आसपास की जो स्टेट है जैसे कर्नाटका के बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स को, इन सबको रिलीफ मिला एक वर्ष की मेहनत, एक वर्ष की इस operation parivartan की वजह से। मैं आपको भी कहूंगा कि अगर आप वाकई में आईपीएस ऑफिसर बनना चाहते हैं तो ये एग्जाम्पल्स को जानिए, ये एग्जाम्पल्स को पढ़िए, और ये एग्जाम्पल्स इनफैक्ट आपको आईपीएस ऑफिसर बनने में मदद भी करेंगे, क्योंकि इन एग्जाम्पल्स को आप यूज करके आइएगा अपने एथिक्स के पेपर में, इन एग्जाम्पल्स को यूज करके आए अपने एसे के पेपर में और जीएस के पेपर्स में भी। इंटरव्यू में भी अगर आपसे पूछता है कि किस तरह से आप इस सिचुएशन को टैकल करेंगे, मान लीजिए, तो आप operation parivartan का एक एग्जाम्पल वहां पर देकर अपना जो है मार्क्स को और बढ़ा सकते हैं। चलिए, मुझे उम्मीद है कि भाई ये सेशन आपको पसंद आया होगा। She is from my tehsil, okay. So Radha ji कह रहे हैं कि वो इन्हीं की तहसील से हैं, महाराष्ट्र से हैं, एंड ओके thank you. चलिए चलिए आप लोगों का कोई और सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, एंड अदरवाइज हम आज का सेशन यहीं पे समाप्त करेंगे। कल दोबारा एक बार मुलाकात होगी दोस्तों। I hope कि आपको ये सेशंस पसंद आ रहे हैं। अपने अगर ये सेशंस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें शेयर कीजिए, इन्हें लाइक कीजिए, एंड आपको इनकी पीपीटीज जो है वो यहाँ पे मिल जाएंगी। ऑलराइट, सो पीपीटी कहाँ मिलेंगे वो मैंने आपको बता दिया है। चांद कुबा ऑफिशियल का टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि मैं आपको एडवांस में बताता रहूं कि कौन सी हमारी जो है सेशन आने वाला है। आप अगर चाहें तो यहाँ पे मुझसे जुड़ सकते हैं अपनी सजेशंस के लिए। साथ ही में अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो चांद लाइव का कोड इस्तेमाल करके इस बेनिफिट को अपना तैयारी कर सकते हैं, बेनिफिट का जो है फायदा उठा सकते हैं। चलिए, तो कल मिलेंगे ladies and gentleman. I hope कि आज का सेशन आपके लिए अच्छा रहा होगा। Thank you very much, कल मिलते हैं। सो यहाँ पे मैं पीपीटी।